किसी ने पूछा भाईया मोदी जी तो कहते हैं कि हम तो फकीर हैं जोला उठा कर चल पड़ेंगी तो ये सेंट्रल मिस्टा क्यों बनबा रहे हैं अपने लिए दिमाग तो खटका वगर फिर सूचा कि जो आदमी एक छुट्टी नहीं लेता दिन में 18-18 घंटे काम करता है यात्रा के वक्त हवाई जहाज को भी दफ्तर बना दिता है वो क्या सेंट्रल विस्टा अपने लिए बनवाएगा क्योंकि जब उसने सरदार पटेल की मूर्ती बनाई तब भी लोग ऐसे ही कह रहे थे लेकिन आज दुनिया इस मूर्ती को देखने के लिए भारत आना चाहत लिए 20,000 करोण रुपे खर्च करने जा रहे हैं माफ कीजिएगा हम नहीं कह रहे हैं ऐसा बिना किसी सबूत के प्रचार किया जा रहा है राहुल गांधी भी सेंट्रल विस्टा की लाकत 13,000 करोण बताते हैं लेकिन जब केंद्रिय मंत्री हरदीप पुरी ने असलियत बता जिसकी लागत 20,000 करोण रुपे नहीं सिर्फ 1300 करोण के आसपास है चौक गए ना नई पार्लियामेंट बिल्लिंग की अनुमानित लागत 862 करोण जबकि सेंट्रल विस्टा एविन्यू की अनुमानित लागत 477 करोण रुपे हैं कुल मिलाकर हुए 1300 करोण के आसपास जूट का पहला पटाखा तो यहीं फूट गया अब दूसरी बात जिस नई पार्लियामेंट बिल्लिंग को मोदी का महल बताया जा रहा है उसमें देश के सारे सांसद और आज इस सभा सदस से बैठेंगे अकेले मोदी नहीं राहुल गांधी भी होंगे वहां और की नेता भी देखिएगा जब इसका उद्धाटन होगा तो यहीं विरोध करने वाले नेता सबसे ज्यादा उतावले नजर आएंगे क्योंकि आज भी ये नेता वक्त वक्त पर ऐसे ही संसद भवन का सपना देखते नजर आ जाते हैं वैसे 2012 में जब मीरा कुमार लोग सभा ध्यक्ष थी तब उन्हीं के OSD ने पत्र लिखकर बताया था कि एक नई संसद भवन बननी है वैसे तो राजीव गांधी जब फ्रधान मंत्री थे तब से ये मांग की जा रही है अब आजाईए असल मुद्धिपर मौझूदा पालिया मेंट में सभी मंत्राले के दफ्तरो की लागत है 1300 करोन मतलब सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट की लागत एक साल में ही वसूल हो जाएगी और अगले साल से सरकार की भारी बचत शुरू हो जाएगी अब अगली बात यह है कि 2026 तक परिसीमन भी होना है परिसीमन के बार निशित है कि लोग सभा की सीटे बढ़ हो जाएगी राज्य सभा में 250 से बढ़कर 384 सदस्यों के बैठने की शमता होगी संयुक्त सत्र के दौरान नई शमता बढ़कर 1224 सदस्यों तक हो जाएगी संसर का नया भवन बनना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि भूकम के लिहाज से मौजुदा संसर भवन सेज्मिक जोन 24 में आता है यानि अगर बड़ा भूकम पाया तो भारी नुकसान हो सकता है वैसे भी ये इमारत लगभग 94 वर्ष पुरानी हो चुकी है मतलब हर तरफ से सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट देश की जरूरत है कोई और सरकार होती तब भी इसे बनाना ही पड़ता हाँ ये तो विपक्षी नेता किसी आधार के बिना इसकी लागत को इतना बढ़ा चाड़ा कर बताते हैं क्योंकि उनके हिसाब से तो सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट देरा सौ करोड का नहीं बल्कि बीज सौ करोड का होना चाहिए था